यूट्यूब आप लोग देखी सकते मेरे चाहरे पर काफी जादा टैनिंग पड़ चुकी है अभी और मेरे अंडर आई भी बहुत ज़्यादा डार्क दिख रहे होंगे इस वीडियो में तो इसलिए आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी उप्टन स्क्रब फेस बैग जो की बहुत ज़्यादा बेनिफिशल होता है पॉर रिमूविंग टैनि वीडियो तू लॉंग लेट्स क्विकली मेग दे बेस्टन रिमूवल फेस स्क्रब सो इस उप्टन फेस स्क्रब को बनाने के लिए सबसे पहली इंग्रीडियंट जो हमे केसर मैंने चार पांच घंटे पहले एट किया था जिसने अपना रंग बहुत ही अच्छे से छोड़ दिया है मिल्क में तो आपको ऐसे ही केसर को भिंगो के रखना है उसके बाद मैंने यहां पे कटोरी में थोड़े से आमन के पेस्ट बना लिये हैं यह आमन जो है वो रा दरा ही रखे बिलकुल महीन बारीक ना पीसे देन मैं इसमें यूज करूंगी हाफ टी स्पून डाबर हनी मैं या पे डाबर का हनी यूज कर रही हूं आप चाहे तो किसी भी ब्रैंड का हनी यूज कर सकती है और क्यूंकि यह फेस्ट जो है वो मैं विंटर के सीजन में बन मिल्क तो मुझे यहां पे यह फेस्ट थोड़ा जादा थिक लग रही थी इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा और मिल्क एड कर दिया है और मैं इसे अब अच्छे से मिक्स कर लूँगी आपने इसे बिलकुल विग्रेसली मिक्स करना है ताकि सारे इंग्रीडियंट्स जो है व बहुत जादा रनी लिक्विडी आपको नहीं बनाना है वरना यह फेस पे अच्छे से नहीं कर पाएगा और यह फाइनल लुक है इस फेस पेक को अप्लाई करने से पहले आपको अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लेना है आप किसी फेस्वास का भी यूज कर सकती है मैं आपे रॉ मिल्क से अपने पूरे फेस को अच्छे से वाइप आउट कर रहे हूं ताकि मेरा फेस जो है वह थोड़ा सा डैम भी हो जाये इस फेस स्क्रब को अप्लाई करने से पहले So now it's time to apply the face scrub और इस face scrub को मैं अपने fingers के help से ही apply करूँगी मैंने अपने hands को अच्छे से clean कर लिया था उसके बाद मैं इसे apply कर रही हूँ अपने पूरे face पर मैं अच्छे से इसे thick करके मैं इसे apply कर लूँगी पूरे face पर वैसे तो ये face scrub है बट मैं इसे face pack के तरह ही use कर रही हूँ ताकि इसका जो power है वो double हो जाए और फिर थोड़ी दिर बाद मैं इस face scrub को scrub करते हुए अपने face से निकाल दूँगी और मैं इसे maximum 10 minutes तक अपने face पर रखूँगी तो यहाँ 10 minutes complete हो चुके हैं और आप लोग देख सकते होंगे कि ये पूरा dry नहीं हुआ है आपको भी इसे पूरा dry नहीं करना है तो आप मैं इस upton face scrub को अच्छे से massage करते हुए अपने face से wash out कर दूँगी तो यहाँ मैंने अपने face को अच्छे से wash कर लिया है and the result is in front of you आप लोग देख सकते होंगे मेरी skin जो है वो कितनी जादा glowing, कितनी moisturized और nourished दीख रही है and my skin feels like buttery soft और मुझे अपने skin जो है वो बहुत ही जादा मकमली मुलायम लग रही है अपने skin को touch करने के बाद बहुत ही जादा अच्छा feel हो रहा है और मैं यहाँ पे एक wipe के help से अपने पूरे face को अच्छे से dry कर लूँगी और आप लोग देख सकते होंगे after and before results कितना जादा difference है दोनों में और अपने skin को touch करने के बाद मुझे अपने skin बिलकुल cotton like soft feel हो रही है और साथी साथ इस face scrub से मेरे सारे blackheads, whiteheads and dead skin cells सारे अच्छे से remove हो चुके हैं तो मुझे इस वक्त बहुत ज़्यादा fresh feel हो रहा है और हाँ इस face scrub को wash करने के बाद आपको अपने face पर एक अच्छा सा moisturizer जरूर अप्लाई कर लेना है अगर आप भी घर बैठे ऐसी soft, supple and glowing skin पाना चाहती है आप इस face scrub को घर पर जरू try कर सकती है and yeah that is what for today's video, I hope you like it, please subscribe, thank you